पहलों दोस्तों स्वागत आपका हमारी एक नहीं वीडियो में हम लेकर आ गए हैं आपके लिए एक अन्बोक्सिंग वीडियो तो जैसा कि दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजी तो यह देखिए हमने एक गेजिट मंगाया है य क्योंकि 400 वाट है तो यह देखिए अब लोगों देखकर समझ गया हूंगे कि इसमें के अंदर क्या होने वाला है तो देखें दोस्तों यह हमने मंगाई है मिनी हीड़ गन जो कि हमारी पुरानी वालती वह खराब होई और यह बिल्ड इसकिल ब्रांड का है यानि कि यानि कि इन्होंने थोड़ा इसका पावर जो है मैक्सिमम इसकी 400 वोट है यानि कि आपकी बिजली का 400 वाट लेगा और इसके इंप्ट वोल्टेज जो है 220 वोल्टेज और इसकी फिरकंती 50 जी जी होगा है इसकी अप्ट लेक्ट्रिकल समान के होती है तो टेंप्रेचर 250 और 400 यानि कि डबल टेंप्रेचर है जैसे कि यहां लिखा हुआ है तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं आपका टाइम ना लेते हुए तो प्लीज दोस्तों आप से एक रिप्रेश्ट करना चाहता ह हुआ है बहुत मेहनस सबनते हैं वीडियो वीडियो को लाइक करके जड़ू जाना तो हम इसकी करने जा रहे हैं अन्बोक्सिंग तो देशके दोस्तों इसके साथ काड निकला है और यह रहा हमारा तूल्स तो हम इसे रखते हैं साइड में तो देखेंगे दोस्तों यह हमारा ही टेयर गन है और इसके साथ काड निकला है यह तो देखेंगे इधर स्केल बना हुआ इस पर और इधर कुछ डेटेल्स लिखी वी है यह कह रहा है और इस पर लिखा हुआ है मैं समझाता हूं कि अगर बस तुम्हें यह इस सामान में इस टूल्स में कोई दिक्कत होती है तो इस इस पर इमेल दी गई है और वाट्सप नंबर है कॉंटेक्ट कर सकते हैं आप नहीं तो वैसे भी यह एमजोन तो मंगाया है हमने पर जो पूरी चेंज करने की इस पर रेस्पॉंसिबिलेटी होती है अमाजोन के पास तो वैसे भी गवरानी कोई बात नहीं लेकिन उन्होंने भी सही बोला हम इनका भारी है इनका धन्यवाद कहना चाहते हैं तो इसे रखते हैं साइड में तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख पर हैं बिल्ड स्किल हीड गन इस पर ब्राइंड का नाम दिया गया है और काफी लाइट वेड जैसा बोला था उन्होंने यह सही है बहुत अलगा है इसका साथ इस्टेंड भी है और यह वायर है और जैसा कि इन्होंने बोला था 250 टेंप्रेचर और 400 तो दोस्तों यह वे सही है टूए स्विच लगा हुआ है तो दोस्तों टूए स्विच डोल सप्लाई के लिए ही लगता है यह मैं इस वीडियों में बता दू नहीं तो कोई रीपेरिंग वाली वेडियो डालूंगा उसमें कहीं टूए स्विच की जरूअट होगी तो मैं आपको बता दूंगा किसकी कनक्शन कैसे होते हैं विलाल क के लिए इतना ही कि यह डावल सप्लाई को करना पड़ता है चेंज करना पड़ता है यानि कि रोटर का काम करता है तो टूबे स्विच लगाए जाता है यानि कि दो लाइनों को एक साथ चलाने के लिए पहले एक पिर एक तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं इस पर दो लाइन है इधर एक लाइन है तो यानि कि इधर तो 250 टेंपरेशर चलेगा और दर चलेगा 400 यानि कि फुली स्पीट पर तो दोस्तों इसमों बताने वाली आपको यह सी खास बात है नहीं और यह देखिए इसका आगे से आप पैस भी देख सकते हैं मुह कि इतना बड़ा है चले दोस्तों हम अब इसे टेस्ट करके दिखाने वाले हैं आपको यह कैसे काम करता है तो यह रहा हमारा पास इसका प्लग हम इसे करते हैं तो दोस्तों हमने से सप्लाई दे दी है यह देखिए साउंड से पता लगा सकते हैं आप यह दोस्तों पचास टेंपरेचर पर था अब देखिए चारसो वाले पर तो मैं आपको भी टेस्ट कर रहता हूं यह देखिए जैसे की है अन्नी है देखिए मैं से चारसो पर चलाऊंगा ताके जल्दी से किट कर दे और वीडियो लंबी भी न बने और आपको पता लग जाएं अब दोस्तों देखिए पन्नी पे लग गई है अब दोस्तों बस यह इसी प्रकार काम करता है कोई सर्कुट पर साइसे हटानी हो तो आप इसके में दस्ता हटा सकते हैं और यह कापी सस्ता भी है तो चोटी मोटी आईसे हटाने की काम आता है बड़ी आईसे इससे नहीं आपको वीडियो कैसे लगी आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी कि अब के अज़ों कि हम आप आओ मी क्लोस्ति लाइग रप शामेश पेली आवासाइड तो दोस्तों आई होप वीडियो आपको पसंद आगी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में